हेलो स्टूडेंट, आपका हमारे अमेजिंग से प्लेटफॉर्म sonu competition classes पे आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं अपने मिक्सअप एक्सरसाइज के क्वेश्चंस को, जो हम हमारे स्टार्ट होने वाले 16 से। इसके जो प्रीवियस जो क्वेश्चन थे हमने वीडियो उसके ऊपर कंप्लीट बना रखा है, वो आप देखिएगा। तो चलिएगा अपना जो 16 नंबर का क्वेश्चन है वो स्टार्ट करते हैं। और मैं आपको बता देता हूँ कि इसके जो इससे पहले वाला जो लेक्चर हुआ था उसमें हमने इसके सारे बेसिक जो फॉर्मूला थे उनके बारे में डिस्कशन कर लिया। तो अब हम चलेंगे डायरेक्ट। तो देखिएगा कि पहला जो क्वेश्चन है यहाँ पे 16 नंबर का क्वेश्चन है। तो यहाँ पे देखिएगा कि y है वो किस फॉर्म का है भाई। तो यहाँ से देखिएगा कि जो अपना y है वो कौन सी फॉर्म का है भाई, y है वो u by, वो कौन सी फॉर्म का है, u by v form का है, ठीक है। अब इसका हमें क्या करना है, डेरिवेटिव करना है। तो हमें पता है कि dy अपॉन में dx और dx, अब इसका भी करेंगे भाई u और v। अब आपको पता है इसका फॉर्मूला आपको पता ही है, और यहाँ से आपको u को खुद लिखना कंपैरिजन करा के, तो u बराबर तो क्या आएगा, कोस कोस एक्स दे रखा है ना यहाँ पे, और v बराबर क्या आएगा, वन प्लस का साइन एक्स आने वाला है, ठीक है यहाँ पे। तो अब देखिएगा कि ये फॉर्मूला आप खुद डिराइव कर सकते हो मेरे प्रीवियस लेक्चर को देखते हुए। तो देखिएगा अब देखते हैं यहाँ पे डेरिवेटिव, तो भाई क्या करते हैं डी वाई अपॉन में, तो पहले जो आता है उसका हम सर्विस करते हैं। तो यहाँ पे u पहले आया तो इसको डेरिवेट करेंगे और v को बाहर करेंगे, ठीक है, u u देखिएगा, ठीक है, ये u है यहाँ पे। तो ये थोड़ा सा अलग लिख दिया हमने, इसको थोड़ा सा जो लिख रहे हैं उसी फॉर्म में लिखेंगे u, ठीक है। और यहाँ पे क्या आएगा, माइनस आएगा और u को बाहर करेंगे और डी वी अपॉन में डी एक्स करने वाले हैं, नीचे क्या करने वाले v का होल स्क्वायर को, ठीक है यहाँ पे। तो चलिएगा अब आगे चलते हैं। तो यहाँ से देखिएगा कि v आपके लिए क्या है, यहाँ पे v है वो है वन प्लस का साइन थीटा, अरे साइन थीटा क्यों लिख रहे हैं भाई, एक्स है, और यहाँ पे डेरिवेटिव किसका करेंगे, कोस एक्स का, और यहाँ पे माइनस और u, u का यहाँ से कोस एक्स को बाहर कीजिएगा डी एक्स, और अब आगे क्या करेंगे वन प्लस का साइन एक्स का डेरिवेटिव। तो यहाँ से ये आई लाइन, और यहाँ पे v, v क्या अपने पास वन प्लस का साइन एक्स स्क्वायर। यहाँ तक क्लियर है आपको।
तो आगे चलते हैं, अब डेरिवेटिव करते हैं भाई, सबको डेरिवेटिव मारो। तो यहाँ से वन प्लस का साइन एक्स, ठीक है, और डी एक्स का क्या होता है माइनस का साइन एक्स की, को कोस का डेरिवेटिव क्या होता है माइनस का साइन एक्स होता है। और यहाँ से क्या करने वाले हैं हम कोस एक्स, और कोस एक्स का देख यहाँ से कोस तो ऐसा का ऐसा इसका करेंगे तो अंदर कांस्टेंट का तो जीरो हो जाएगा, और साइन का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा कोस, ठीक है। यहाँ पे अंदर ले गए इसको, अंदर कैसे लेके चले गए डी एक्स, यहाँ पे वन है प्लस का डी एक्स, और यहाँ पे क्या है कोस है, तो इस तरीके से यहाँ पे कोस का क्या होता है डेरिवेटिव साइन होता है, यहाँ पे साइन है सॉरी साइन एक्स, तो इस प्रकार से। तो यहाँ पे नीचे देखिएगा कि क्या आने वाला वी, वी क्या है अपने पास वन प्लस का साइन एक्स का होल स्क्वायर, यहाँ तक ठीक है। अब आगे देखिएगा डी वाई अपॉन में डी एक्स, तो इसको अंदर मल्टीप्लाई करा दो तो माइनस का साइन एक्स माइनस का साइन स्क्वायर एक्स, और यहाँ पे क्या आएगा माइनस का कोस स्क्वायर एक्स अपॉन में क्या आने वाला वन प्लस का साइन एक्स का होल स्क्वायर, यहाँ तक क्लियर आपको। तो आगे देखिएगा कि क्या आने वाला है डी वाई अपॉन में डी एक्स, और यहाँ से देखिएगा कि आप क्या कर सकते हो माइनस का साइन एक्स, और इसको क्या लिख सकते हो यहाँ से माइनस कॉमन ले लो और साइन स्क्वायर और माइनस कोस, तो यहाँ से कॉमन लोगे तो आपके लिए ये क्या बन के आएगा माइनस, तो अंदर क्या बन के आएगा बाहर तो माइनस आएगा, अंदर क्या आएगा आपके लिए sine square x plus cos square x, इसकी वैल्यू क्या आएगी वन, तो माइनस वन। और नीचे देखिएगा कि क्या है आपके लिए वन प्लस का साइन एक्स का होल स्क्वायर, नीचे ऊपर से माइनस कॉमन लोगे तो क्या बचेगा वन प्लस का साइन एक्स, नीचे क्या आएगा वन प्लस का साइन एक्स का होल स्क्वायर, और अपॉन में देखिएगा कि क्या आने वाला है वन प्लस का साइन एक्स, और ये अपने पास क्या हो गए आंसर होंगे। तो यहाँ तक आपको I hope ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। बस कुछ नहीं है, यहाँ पे हमने कोसेंट रूल का यूज़ किया है, तो ये अपने पास ये अपने पास क्या होता है कोसेंट रूल होता है। इस प्रकार से हमने इस क्वेश्चन को सोल्व किया। चलिएगा आगे चलते हैं, आगे क्या है अपने पास, आगे भी देखिएगा कि कोसेंट रूल से रिगार्डिंग ये अपने पास क्या है क्वेश्चन है। तो सेवनटीन नंबर का क्वेश्चन है, देखिएगा कि ये y है और y किस फॉर्म का है u by we form का है। आपको डेरिवेटिव करना है डी वाई अपॉन में डी एक्स, और यहाँ से क्या आएगा डी एक्स, और यहाँ पे क्या आएगा you by we. यहाँ तक ठीक है। अब आपको पता है भाई यू को तो क्या है, यहाँ पे यू क्या है साइन एक्स और कोस एक्स। और यहाँ पे देखिएगा कि v क्या है, v क्या है अपने पास, देखिएगा कि साइन एक्स माइनस का कोस एक्स, यही है आपका। तो यही है भाई साइन एक्स माइनस का कोस एक्स, ठीक है। यहाँ तक की बातें आपको I hope समझ में आ रही होंगी अपनी यहाँ तक की कहानी। तो यहाँ से डी वाई अपॉन में डी एक्स करते हैं भाई, ठीक है। और क्या करने वाले हैं, ये आगे का फॉर्मूला आपको पता है भाई क्या करते हैं हम, यहाँ तक का ये फॉर्मूला आपको आना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ से देखिएगा कि पहले तो हम क्या करते हैं, फर्स्ट कम आता है उसका सर्विस करते हैं भाई, ठीक है। तो वी को तो बाहर कर दो भाई, वी को बोलो कि भैया आप बाहर जाइए, जो पहले है उसका सर्विस करेंगे। तो यहाँ से किसका करेंगे हम, sine x plus cos x, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पे माइनस आएगा क्योंकि कोसेंट रूल है भाई, ठीक है, माइनस आ गया। अब देखिएगा कि इधर क्या बोलेंगे भाई, यू को बोलेंगे आप बाहर जाइए, यू गया बाहर, डी एक्स अपॉन में डी एक्स आया, ठीक है। और अन, क्या आने वाला है, प्लस होता है यहाँ पे, हाँ ठीक है ठीक है, और ये प्लस करो यहाँ पे, ठीक है, ये प्लस वाला बाहर जाएगा। और अंदर देखिएगा कि क्या आने वाला है, साइन एक्स प्लस का कोस एक्स, ये आने वाला है, ये नहीं, यहाँ पे आने वाला है कोस एक्स। आई बात समझ में आपको? तो देखिएगा कि नीचे नीचे क्या आएगा भाई, नीचे जो है वो क्या है, साइन साइन एक्स माइनस का कोस एक्स का होल स्क्वायर, ये आएगा, ठीक है। तो देखिएगा अब आगे चलते हैं, आगे क्या है अपने पास, देखिएगा कि साइन एक्स माइनस का कोस एक्स, और यहाँ से देखिएगा कि अंदर क्या करो आप, डेरिवेटिव करो, साइन एक्स प्लस का अंदर भी देखिए डेरिवेटिव लगा दो कोस एक्स के साथ, ठीक है। अब यहाँ पे क्या आएगा, प्लस, यहाँ तो माइनस है ना अपना, माइनस कोस एक्स प्लस का साइन एक्स, ठीक है। अब अंदर देखिएगा कि डेरिवेटिव अलग अलग करो, डी एक्स साइन एक्स और माइनस का डी एक्स, और यहाँ पे क्या आएगा कोस एक्स, ये यहाँ तक क्लियर आपको। तो नीचे देखिएगा कि यहाँ अब नीचे देखिएगा कि डेरिवेटिव साइन एक्स माइनस का कोस एक्स का होल स्क्वायर, यहाँ तक कि I hope समझ में आ रही होंगी आपको बातें। तो यहाँ से देखिएगा कि साइन एक्स माइनस का कोस एक्स, अब देखिएगा कि साइन का डेरिवेटिव क्या होता है, कोस होता है भाई, और कोस का डेरिवेटिव क्या होता है, माइनस का साइन एक्स होता है। यहाँ तक क्लियर है। अब आगे देखिएगा कि क्या आता है, कोस एक्स प्लस का साइन एक्स, ठीक है। अब देखिएगा कि इसका डेरिवेटिव आपके लिए क्या होने वाला है, कोस एक्स होने वाला है, और यहाँ पे यहाँ पे आने वाला है प्लस, क्योंकि आपको पता है कि कोस एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, माइनस का साइन होता है, साइन यहाँ पे माइनस है प्लस हो जाएगा, ठीक है। इतना तो आप कर ही सकते हो ना, थोड़ा तो डायरेक्ट चलना पड़ेगा अपने को। नीचे क्या है, साइन एक्स कोस एक्स का होल स्क्वायर, और यहाँ से डी वाई तो ये चल ही रहा है। अब आगे क्या करेंगे, देखिएगा इनमें कुछ फॉर्म्स बन रही होगी और इसमें भी कुछ फॉर्म्स बन रही होगी, उनको करेंगे। देखिएगा कि क्या करते हैं। यहाँ से जब भी आप देखोगे तो पहले वाले में देखोगे तो यहाँ से साइन माइनस का कोस आ रहा है, तो यहाँ पे भी या तो साइन माइनस कोस बना लें तो अच्छा रहेगा, क्योंकि इसका होल स्क्वायर बन जाएगा। यहाँ पे इन दोनों का तो होल स्क्वायर बना हुआ ही है, कोई बात नहीं है। तो अब चलते हैं अपने नेक्स्ट वाले में, देखिएगा कि क्या है वाई, और यहाँ से क्या है अपने पास साइन है ना, तो यहाँ पे एक अब अगले वाले का क्या लोगे, माइनस कॉमन लोगे, साइन एक्स माइनस का कोस एक्स, और इसका बाहर क्या आएगा, माइनस आएगा, और आगे क्या है, माइनस आई है अपने पास, और आगे क्या बनेगा, साइन एक्स प्लस का कोस एक्स का होल स्क्वायर, क्योंकि दोनों सेम सेम है। और नीचे क्या आएगा भाई, साइन एक्स माइनस का कोस एक्स का होल स्क्वायर, ठीक है। यहाँ पे अब नीचे देखिएगा कि क्या करने वाले, ऊपर देखिएगा कि होल स्क्वायर बना है, साइन एक्स कोस एक्स का होल स्क्वायर, और यहाँ से क्या देखिएगा कि साइन एक्स प्लस का कोस एक्स का होल स्क्वायर, और नीचे क्या आएगा, साइन एक्स माइनस का कोस एक्स का होल स्क्वायर, ठीक है। अब देखिएगा कि इनके होल स्क्वायर को ओपन करो आप, तो यहाँ से साइन देखिए टोटल ऑल ओवर क्या कर लो, माइनस बाहर कर लो आप तो, तो यहाँ से क्या बचेगा भाई, साइन स्क्वायर एक्स प्लस का कोस स्क्वायर एक्स, और यहाँ से देखिएगा कि माइनस का टू साइन एक्स और कोस एक्स प्लस का साइन स्क्वायर एक्स प्लस का कोस स्क्वायर एक्स प्लस का टू साइन एक्स और कोस एक्स, यहाँ पे ब्रैकेट क्लोज, और नीचे देखिएगा कि साइन एक्स कोस एक्स स्क्वायर, ठीक है। अब आगे देखिएगा कि क्या आने वाला है, माइनस का वन आएगा, ये तो आइडेंटिटी बन गई, और ये देखिएगा कि ये तो सेम चीज़ है तो ये तो कटे, और यहाँ से देखिएगा कि क्या बना, अगले वाला भी वन बना और नीचे क्या बना भाई, साइन एक्स माइनस का कोस स्क्वायर एक्स, और आगे देखिएगा कि क्या बना, माइनस का टू और साइन एक्स माइनस का कोस एक्स का होल स्क्वायर। यही अपना क्या है, आंसर है, ठीक है। यहाँ तक कि I hope आपको बातें समझ में आएंगी कैसे हम फॉर्मूले कैसे लिख रहे हैं। और ये देखिएगा कि ये बातें आपको क्लियर होनी चाहिए कि इसका डेरिवेटिव ये होता है, इसका डेरिवेटिव ये होता है। तो आगे चलते हैं, अब देखिएगा आगे ये आता है, ये भी अपने पास देखिएगा कि डेरिवेटिव कॉन्स्टेंट फॉर्म है। पहले इसको थोड़ा सा अच्छा लिख लो आप, यानी कि थोड़ा सा इसको क्या लिख सकते हो, वन अपॉन में कोस। क्या क्या करते हैं जब दुनिया वाले क्या है किसी की मजबूरी का फ़ायदा उठाते हैं ना, तो उसको प्यार से बोलते हैं। शेख भैया को क्या बोले, भैया आप क्या आ जाओ कोस में आ जाओ थोड़ा सा। तो भैया जैसे प्यार के चक्कर में आए ये थोड़े से नीचे आ गए, ठीक है। अब यहाँ से नीचे, अब ये अगेन देखिएगा कि कोस एक अक्स ऐसा आ सकता है, नीचे प्यार के चक्कर में नीचे आ गया, ठीक है। तो आगे देखिएगा कि अब इसको सिंप्लीफाइड करेंगे और यहाँ पे वन माइनस का कोस, इधर एलसीएम कोस आ गया और इधर क्या आएगा कोस एक्स, और यहाँ पे वन प्लस का कोस एक्स, यहाँ तक ठीक है। अब क्या करने वाले हैं दुनिया वाले, इसका फ़ायदा उठाते हैं अच्छी तरीके से, क्योंकि ये नीचे गिरा हुआ व्यक्ति है, और वन प्लस का कोस एक्स, ठीक है। अब ये देखिएगा कि y इस तरीके से आया, अब y इस तरीके से आया ना, तो इसका देखिएगा कि डेरिवेटिव करना है तो ये कौन सी फॉर्म का है, यहाँ से आएगा u by we form, ठीक है, u by we form. अब इसका डेरिवेटिव आपको यहाँ से देखिएगा कि y कौन सी फॉर्म है भाई, u by we form, यानी कोसेंट फॉर्म है। तो यहाँ से इसका डेरिवेटिव आपको पता ही भाई dy, और ये क्या होता है u और v। ये आगे का फॉर्मूला आपको लिखना है भाई, ये ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये चीज़ आपको लिखने आगे, आगे का फंडा तो सिंपल है, ठीक है। तो चलिएगा अब देखते पहले हम क्या करते हैं, पहले जो आता है उसी को सर्विस देते हैं, ये तो अपना रूल है। तो यहाँ से देखिएगा कि v, v तो कौन है यहाँ पे, v है वो है वन प्लस का कोस एक्स, ठीक है। डेरिवेटिव करते हैं डी एक्स वन माइनस का कोस एक्स, ठीक है, और माइनस का क्या करते हैं वन माइनस का कोस एक्स डी एक्स, और यहाँ से ये और प्लस का कोस एक्स, ठीक है।
और वन प्लस का नीचे वन प्लस ही है ना, ठीक है, वन प्लस का कोस एक्स का होल स्क्वायर। यहाँ तक क्लियर है आपको। तो देखिएगा कि क्या आने वाला है, वन प्लस का कोस एक्स, यहाँ पे वन माइनस, देखिएगा कि डेरिवेटिव को अंदर लेके जाओ, ठीक है, तो कांस्टेंट देखिए अंदर की शेयर करेगा डेरिवेटिव वन, और यहाँ पे क्या आएगा डेरिवेटिव कोस कोस एक्स, ठीक है, और ये यहाँ पे डेरिवेटिव। अब देखिएगा कि इसको बाहर तो करना ही है, वन माइनस का कोस एक्स, वन माइनस का कोस एक्स, अंदर देखिएगा कि डेरिवेटिव को अंदर लेके जाओ तो क्या आएगा कि डी एक्स ये वन है प्लस का ये क्या है डी एक्स, ये क्या है कोस एक्स है, और ये आएगा डेरिवेटिव। अब नीचे देखिएगा कि क्या आने वाला है, कोस एक्स का होल स्क्वायर। यहाँ तक क्लियर है आई होप आपको। अब देखिएगा कि क्या करते हैं आगे, अब इसको क्या करते हैं डेरिवेटिव मारने का काम करते हैं, ठीक है। तो यहाँ से डी वाई अपॉन में d x equal to one plus का कोस एक्स, ठीक है, और यहाँ से क्या आने वाला है वन, तो यहाँ पे डेरिवेटिव जीरो, यहाँ पे कोस का डेरिवेटिव आपको पता है माइनस का साइन होता है, ठीक है, और यहाँ पे ब्रैकेट क्लोज कर दो और माइनस कर दो, यहाँ पे वन माइनस का क्या कर दो कोस एक्स कर दो, और यहाँ पे देखिएगा कि कांस्टेंट है तो जीरो आएगा, माइनस का क्या आ जाएगा साइन, कोस का डेरिवेटिव माइनस का साइन, वन प्लस का वन प्लस का कोस स्क्वायर एक्स, तो यहाँ से क्या आएगा डी वाई अपॉन में डी एक्स वन प्लस का कोस एक्स स्क्वायर, और यहाँ पे क्या आएगा प्लस का साइन एक्स माइनस का वन माइनस का कोस एक्स, ठीक है। आगे देखिएगा कि क्या आने वाला है माइनस का साइन एक्स, अब कोस एक्स स्क्वायर, यहाँ तक ठीक है। अब आगे देखिएगा कि क्या आने वाला है, देखिएगा डी वाई अपॉन में डी एक्स, यहाँ पे तो अंदर मल्टीप्लाई कराओ भाई, sine x sine x cos x, ठीक है, और यहाँ से क्या आने वाला है माइनस का, देखिए माइनस माइनस तो प्लस हो गया, प्लस का साइन एक्स और माइनस का क्या आएगा साइन एक्स और कोस एक्स अपॉन में वन प्लस का कोस स्क्वायर एक्स, यहाँ तक ठीक है। अब देखिएगा कि डी वाई अपॉन में डी एक्स आपके लिए क्या आता है कि यहाँ से तो ये कटा और ये कटा, इन्होंने सुसाइड कर लिया आपस में, और बचा क्या कि टू साइन एक्स अपॉन में वन प्लस का कोस एक्स का होल स्क्वायर, और ये अपने पास इसका क्या है आंसर है। ठीक है, तो ये आपको ध्यान में रखने वाली बातें हैं। ये यहाँ तक ही अपना आंसर आता है। तो इस तरीके से हम क्या करते हैं, कोसेंट फॉर्मूले को यूज़ करते हैं। यहाँ तक की बातें क्लियर है आपको, I hope. तो चलिएगा 19 नंबर का क्वेश्चन सोल्व करते हैं। तो यहाँ से देखिएगा कि पहले तो ये ये वाली फॉर्म है, ये ध्यान में रखना, कुछ अलग नहीं आया भाई, अलग तरह से कुछ भी नहीं आया यहाँ पे। ये क्या है, साइन एक्स की पावर एन है, ठीक है, ये एक ही बात है दोनों। तो यहाँ से क्या करता हूँ, पहले मैं इसको क्या करता हूँ कि साइन एक्स को क्या करता हूँ, कैपिटल एक्स ले लेता हूँ। तो यहाँ पे देखिएगा कि साइन एक्स बराबर कैपिटल एक्स, ठीक है, लेट कर लिया। अब आगे क्या करता हूँ, उसका डेरिवेटिव करता हूँ किसके रेस्पेक्ट में, एक्स के रेस्पेक्ट में। तो डी एक्स और यहाँ से एक्स की पावर एन का डेरिवेटिव करूँगा तो मेरे को पता है कि क्या आता है, डी वाई अपॉन में डी एक्स, पावर तो आगे आ जाती है, ठीक है, पावर को आगे लाता हूँ और इसमें से एक्स में से वन माइनस करता हूँ। आगे देखिएगा ये डी एक्स और ये डी एक्स, ये कैपिटल डी एक्स है भाई, ध्यान में रखना, ठीक है, कैपिटल एक्स है। अब क्या करता हूँ, यहाँ पे एक्स की वैल्यू पुट करता हूँ। एक्स की वैल्यू क्या है भाई, साइन एक्स एन माइनस का वन, और यहाँ से डी एक्स, और यहाँ से क्या आने वाला है एक्स की जगह साइन एक्स। अब साइन एक्स का डेरिवेटिव आपको पता है भाई क्या होता है, n sine x n minus का वन, ठीक है, और यहाँ से क्या आने वाला भाई कोस एक्स, और ये इसका क्या आता है डेरिवेटिव, ठीक है, ये आया आंसर। तो 19 नंबर खत्म है, चलिए आगे चलते हैं। देखिएगा कि ये एक और आया अपने पास कोसेंट फॉर्म है, है ना, तो इसको करते हैं हम क्या, डी वही है, डी किसकी फॉर्म है, you by we की फॉर्म है। आपको पता है यू क्या है और वी क्या है, या आपको घर से करने भाई, ठीक है, इतना तो करना ही पड़ेगा ना आपको, ये सब भी नहीं आएगा कि यू क्या होता है वी क्या होता है। ठीक है, क्या कि कंपैरिजन करेंगे तो यू ऊपर वाला होता है, वी नीचे वाला होता है, ठीक है। अब यहाँ से क्या करते हैं, डी वाई अपॉन में डी एक्स, अब यहाँ से देखिएगा कि डी वाई अपॉन में डी एक्स क्या होता है, you by we होता है। यहाँ तक क्लियर है। अब क्या करते हैं हम, डी वाई अपॉन में डी एक्स, और आगे का देखिएगा कि क्या करते हैं, पहले को पहले सर्विस देते हैं, वी को बाहर करते हैं, सी डी एक्स, ठीक है। अब देखिएगा कि यहाँ पे आपके लिए देखिएगा कि u क्या है, u हमारे लिए यहाँ पे है a प्लस का b और साइन एक्स और माइनस, यहाँ तक क्लियर है। तो यहाँ से क्या करेंगे, अब इसको बाहर लेंगे ए बी साइन एक्स और यहाँ पे करेंगे डी एक्स और यहाँ से क्या आएगा सी डी साइन एक्स, ये क्लियर है यहाँ पे। अब देखिएगा कि नीचे क्या करने वाले हम, इसका c प्लस डी और कोस एक्स का होल स्क्वायर, ये करते हैं भाई, नीचे v का होल स्क्वायर करते हैं। अब देखिएगा कि अन, क्या करते हैं यहाँ पे C D C D cos x और अंदर देखिएगा कि क्या करते हैं, डी एक्स करते हैं किसका, ए के रेस्पेक्ट में बी को बाहर करते हैं सी डी और यहाँ से क्या करते हैं साइन एक्स क्लोज ब्रैकेट और माइनस का क्या करते हैं ए बी और यहाँ से क्या आता है साइन एक्स, ठीक है। और अंदर देखिएगा कि क्या करते हैं सी डी एक्स और यहाँ पे क्या आएगा सी और डी स्केलर है, इसको बाहर करो और डी और यहाँ से क्या आने वाला है, इसका डेरिवेटिव आने वाला है साइन एक्स का और ये, ठीक है, ब्रैकेट क्लोज और नीचे जो है वैसा का वैसा ही और यहाँ से सी डी और कोस का होल स्क्वायर, यहाँ तक क्लियर आपको आई होप। तो चलिएगा आगे चलते हैं हम यहाँ पे, तो यहाँ से क्या आएगा सी डी कोस एक्स, ठीक है। अब आगे क्या करेंगे यहाँ से, तो यहाँ पे ए है तो इसका कांस्टेंट तो जीरो प्लस का बी, यहाँ पे साइन का क्या होता है डेरिवेटिव कोस एक्स होता है और माइनस का ए प्लस का बी होता है और यहाँ से क्या होता है साइन एक्स होता है, ठीक है। और यहाँ से सी है तो इसका कांस्टेंट प्लस जीरो होता है कांस्टेंट का डी ये आई है और यहाँ से क्या आता है sine x, sine x cos x है भाई इसमें, यहाँ से कोस एक्स, कोस एक्स का डेरिवेटिव क्या होने वाला है माइनस का साइन एक्स ब्रैकेट क्लोज और नीचे क्या आने वाला है सी डी कोस का होल स्क्वायर, यहाँ तक क्लियर है। अब देखिएगा कि आगे नेक्स्ट पेज में चलते हैं भाई, यहाँ से क्या आएगा y D y equal to C D cos x. अब आगे वाले में क्या आएगा, बी कोस एक्स, उसका डेरिवेटिव करने के बाद में यही तो आया ना, देखिए बी कोस एक्स है, ठीक है, और माइनस का आगे क्या आएगा, ए प्लस का बी साइन एक्स, और आगे क्या मिलेगा डी और माइनस का साइन एक्स मिलेगा, और यहाँ से क्या आने वाला है, सी प्लस का डी, सी प्लस का डी कोस एक्स का होल स्क्वायर, ठीक है। यहाँ तक, यहाँ पे ये आने वाला डी माइनस का साइन, ठीक है, डी माइनस का साइन, ठीक है। यहाँ पे देखिएगा अब आगे क्या करा सकते हो आप, मल्टीप्लाई करा सकते हो और क्या करा सकते हो, यहाँ से क्या कर सकते हो, सी बी कोस एक्स, और यहाँ से क्या आने वाला है, B D cos square x, यहाँ तक, ठीक है। और यहाँ पे क्या आने वाला है, ए डी और क्या आने वाला है, साइन एक्स, और यहाँ पे क्या आने वाला है, B D sine square x. अब आगे देखिएगा कि क्या आने वाला है, सी प्लस का डी और यहाँ से कोस स्क्वायर एक्स, कोस एक्स का होल स्क्वायर। ऊपर देखिएगा कि कुछ ना कुछ आपके लिए कॉमन जरूर से आएगा, कॉमन तो नहीं आएगा, लेकिन देखिए B C cos x plus minus है भाई, माइनस ए डी और क्या आएगा साइन एक्स, और आगे देखिएगा कि प्लस, अब यहाँ से क्या करेंगे हम बी डी को क्या लेंगे कॉमन, और बी डी को जैसे ही आप कॉमन लोगे आपके लिए बचेगा कोस स्क्वायर एक्स, ठीक है, और माइनस का क्या बचेगा साइन स्क्वायर एक्स। यहाँ तक क्लियर है आपको? रुकिए रुकिए थोड़ा सा, यहाँ पे तो ये प्लस ही हो जाएगा ना सब कुछ, ये प्लस ये प्लस, क्योंकि ये तो प्लस ही कर देगा, तो ए डी साइन एक्स आ जाएगा, और ये जैसे प्लस करेगा तो ये प्लस हो जाएगा यहाँ पे बी डी में, और ये हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है, ये सारे प्लस होंगे। अब यहाँ से सारी प्लस की टर्म्स है भाई, कोई दिक्कत नहीं होगी, और नीचे जो है वो तो है ही, चल ही रहा है ऐसा का ऐसा। अब देखिएगा कि इसकी वैल्यू तो वन हो जाएगी, आपको पता है आइडेंटिटी से, ठीक है, B C cos x plus का ए डी, और यहाँ से क्या करेंगे साइन एक्स प्लस का बी डी अपॉन में क्या कर सकते हैं हम सी डी, और यहाँ पे क्या कर सकते हो कोस एक्स का होल स्क्वायर कर सकते हो, और ये अपने लिए देखिएगा कि डी वाई अपॉन में डी एक्स है, और यहाँ से ये अपने पास क्या है, आंसर्स हैं। और यहाँ पे आप लिखना चाहो, बादल बना दो भाई एक, और यहाँ पे लिख दो भाई कोस स्क्वायर प्लस का sine square x equal to one होता है, ठीक है। ये इसकी आइडेंटिटी है। तो यहाँ तक ये हुआ अपना कंप्लीट क्वेश्चन। चलेगा आगे चलते हैं अपना, आगे है ट्वेंटी वन का क्वेश्चन। ये भी सारे कोसेंट में दे रखे हैं, सारा कोसेंट फॉर्म आपको यूज़ करवा रहे हैं बस। यहाँ से क्या है भाई, डी वाई अपॉन में डी एक्स कौन सा है, you by कौन सी है, you by we की फॉर्म है, और यहाँ से ये किसके इक्वल है, यू और वी के, ठीक है। अब आपको पता है भाई यू तो क्या होता है और वी क्या होता है, ये आपको लिखना है, ठीक है, यू और वी, ठीक है। आगे ऊपर देखेंगे कंपैरिजन करा के यू और वी लिख लेंगे। यहाँ से देखिएगा कि डी वाई अपॉन में डी एक्स करना है। अब यहाँ से क्या करेंगे, सेकंड होता है तो कोस यानी कि वी को बाहर करते हैं, पहले सर्विस किसको देते हैं भाई, जो पहले आता है, ठीक है। तो यहाँ से कोस एक्स और यहाँ पे क्या आया था साइन एक्स, ये क्लोज, और आगे देखिएगा कि क्या आएगा, माइनस का साइन एक्स प्लस का ए और डी एक्स, और यहाँ पे क्या आने वाला है भाई कोस एक्स, नीचे क्या आने वाला है भाई कोस एक्स का होल स्क्वायर। अब आपको पता होना चाहिए कि अंदर कैसे डेरिवेटिव करते हैं इसका। अब यहाँ पे क्या है, ये आप इसका डेरिवेटिव देखिए अलग से करना चाहो तो अलग से कर सकते हो। तो यहाँ से आप क्या लिख सकते हो, समझा सकते हो बंद, जो भी अपने पास जो टीचर है उसको बता सकते हो भाई कैसे इसका डेरिवेटिव करते हैं। तो इसका जो डेरिवेटिव होगा साइन एक्स और डी एक्स, इसका डेरिवेटिव जो होगा वो साइन एक्स प्लस ए का डेरिवेटिव होगा। और यहाँ से देखिएगा कि मैं क्या करता हूँ कि यहाँ से डी एक्स और यहाँ से देखिएगा कि साइन एक्स ये करते हैं, और यहाँ से मैंने एक्स को क्या पुट किया भाई, कैपिटल एक्स को मैंने क्या पुट किया भाई, यहाँ से एक्स प्लस का ए पुट किया है। तो इसका डेरिवेटिव क्या करते हैं, पहले साइन का डेरिवेटिव कर लो। साइन का डेरिवेटिव होता है कोस एक्स, जो अंदर बैठा है वो लिखो, और डी एक्स अंदर जो कैपिटल एक्स बैठा उसका डेरिवेटिव, यहाँ से एक्स की वैल्यू पुट करो कि कोस एक्स और एक्स प्लस का ए, और यहाँ से डी एक्स और यहाँ से क्या आएगा एक्स प्लस का ए। अब इसका तो क्या करेंगे, एक्स का तो वन होता है, कांस्टेंट का डेरिवेटिव क्या होता है जीरो होता है, अलग अलग स्प्लिट कर लेंगे तो डायरेक्ट जो इसका डेरिवेटिव आया है वो क्या आएगा कोस ए। यहाँ से डी एक्स ये आता है। अब यहाँ पे सीधा क्या कर दोगे, इसका डेरिवेटिव क्या आएगा भाई कोस एक्स प्लस का ए। आई बात समझ में आपको। अब यहाँ से क्या आने वाला है देखिएगा कि साइन एक्स प्लस का ए और इसका डेरिवेटिव क्या आएगा, साइन एक्स, और ये प्लस हो जाएगा क्योंकि इसका डेरिवेटिव क्या होता है, माइनस का साइन एक्स होता है। यदि आप यहाँ पे लिखना चाहो तो यहाँ पे लिख लो, ठीक है, माइनस का साइन एक्स। और यहाँ पे देखिएगा कि क्या आता है, कोस कोस एक्स का होल स्क्वायर, ठीक है। अब आगे देखिएगा कि क्या आने वाला है आपके लिए, तो यहाँ से यहाँ पे देखिए एक फॉर्मूला बनेगा आपके लिए, थोड़ा सा हिंट लगे तो आपको देखिएगा कि वो क्या है, कोस यहाँ पे लगेगा कौन सा फॉर्म, यहाँ पे एक फॉर्मूला यूज होने वाला है, वो क्या है, वो है अपने पास देखिएगा कि कोस ए प्लस का बी और कोस ए कोस बी माइनस का साइन ए और साइन बी। देखिएगा कि अंदर यहाँ पे देखिए बाहर माइनस है ना, तो अंदर क्या होगा, ये देखिए ये तो प्लस हो ही जाएगा ना, क्योंकि ये माइनस आके यहाँ पे प्लस होगा तो ये प्लस होगा और ये प्लस होगा ना, तो ये अंदर क्या बैठेगा यहाँ पे माइनस, ठीक है। ये वाला यहाँ पे फॉर्मूला यूज होने वाला, आपको ध्यान होना चाहिए। तो देखते हैं अब अगले वाले में क्या करते हैं। यहाँ से क्या होगा भाई, डी वाई अपॉन में डी एक्स क्या होगा, वो होगा cos x, cos x plus का ए माइनस का साइन एक्स प्लस का ए, और यहाँ से क्या आएगा साइन एक्स, और नीचे क्या आएगा भाई कोस, नीचे क्या है कोस एक्स, कोस एक्स का होल स्क्वायर। अब देखिएगा कि यहाँ पे जो प्रीवियस वाला फॉर्मूला है वो यहाँ पे काम आएगा, क्योंकि ये प्लस होगा तो ये प्लस होते ही क्या करेंगे कोस, किसी को भी आप कुछ भी मान सकते हो ए और बी, कोई दिक्कत नहीं, यदि ए प्लस का बी है माइनस का एक्स है, एक ही बात है, ठीक है। नीचे क्या बचेगा भाई कोस एक्स का होल स्क्वायर। अब देखिए एक्स से एक्स तो कटा, तो यहाँ पे क्या बचा कोस ए, नीचे क्या आएगा भाई कोस एक्स का होल स्क्वायर। तो यहाँ से क्या बचेगा, कोस का रेसिप्रोकल क्या होता है सेक, और आप इसको क्या लिख सकते हो सेक स्क्वायर एक्स, और क्या लिख सकते हो कोस ए, ये इसका क्या है आंसर है। तो यहाँ तक की कहानी आपको I hope समझ में आई होगी। तो चलिएगा अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन में, ये ट्वेंटी टू का, ठीक है। माड़ी रुमाल ले रहा यार बटे रख दियो दियो। हम्म 22 नंबर के क्वेश्चन को देखते हैं। चलिए, तो यहाँ से अब ये देखिएगा कि ये किस में, प्रोडक्ट में है भाई, ये कौन सा है, प्रोडक्ट रूल है भाई, वाई किस में है, यू डॉट वी में, तो ये कौन सा रूल है भाई, प्रोडक्ट रूल है, प्रोडक्ट रूल यहाँ तक, ठीक है। तो प्रोडक्ट रूल तो यहाँ से देखिएगा कि डी वाई अपॉन में डी एक्स और यहाँ पे क्या आएगा यू डॉट वी, ठीक है, यहाँ तक। तो आपको पता है यू डॉट वी का क्या फॉर्म होता है, मैं बता देता हूँ आपको। तो यहाँ से देखिएगा कि पहले जो आता है उसका हम सर्विस करते हैं, तो यहाँ से क्या आता है डी एक्स और ये यू, ठीक है। और आगे देखिएगा कि प्लस करते हैं, यू को बाहर करते हैं, डी एक्स और वी है यहाँ तक, ठीक है। तो यहाँ पे देखिएगा कि आपका यू से कंपैरिजन करा लो भाई, यू तो क्या है यहाँ पे, यदि आप कंपैरिजन कराओगे तो यू आपका क्या आएगा भाई, एक्स की पावर फोर है और वी क्या है आपका यहाँ पे फाइव साइन एक्स और थ्री कोस एक्स, यहाँ तक क्लियर आपको। तो यहाँ से पहले तो v, v को क्या है, v है अपने पास साइन एक्स माइनस का थ्री कोस एक्स, ठीक है। यहाँ से आया d अपॉन में डी एक्स, ठीक है। अब यहाँ से u क्या है अपना, u है x की पावर फाइव होगा, ठीक है, x की पावर फोर है, x की पावर फोर है। और आगे देखिएगा क्या आने वाला है भाई, इसको बाहर करो, प्लस x की पावर फोर को बाहर करते हैं, सेकंड वाले को क्या देते हैं, वो करते हैं सर्विस। तो सेकंड वाले की सर्विस क्या है भाई, फाइव साइन एक्स और थ्री कोस एक्स, यहाँ तक क्लियर है आई होप आपको। तो आगे देखिएगा कि क्या करने वाले, five sine x three cos x, ठीक है। यहाँ पे अब देखिए आगे जैसे पावर का डेरिवेटिव करते हैं तो क्या करते हैं, आगे जो पावर है उसको तो आगे लाते हैं, उसमें से क्या करते हैं फोर में से वन को कम कर देंगे, ये काम करते हैं भाई। और यहाँ पे देखिएगा कि एक्स की पावर फोर है, अंदर देखिएगा कि डेरिवेटिव को क्या करते हैं अंदर घुमाते हैं, इसको शेयर कराएंगे अंदर की, ठीक है भाई, अंदर की शेयर कर दो। और यहाँ पे क्या आएगा थ्री डी एक्स और यहाँ पे क्या आएगा कोस एक्स, ठीक है। आगे देखिएगा कि क्या आने वाला है, फाइव साइन एक्स और थ्री कोस एक्स, यहाँ तक क्लियर है। अब यहाँ तो वो सिंपल है भाई, फोर एक्स की पावर थ्री प्लस का एक्स की पावर फोर, ठीक है। अब देखिएगा कि यहाँ पे फाइव आया, साइन का डेरिवेटिव क्या होता है भाई, कोस होता है, ये आपको ध्यान ही रखना है, ठीक है। माइनस का थ्री और कोस का डेरिवेटिव क्या होता है भाई, माइनस ये होता है, ठीक है। अब आगे थोड़ा सा और देख लीजिए कि कुछ होने वाला है तो उखाड़ ले, ठीक है। यहाँ पे क्या आने वाला है, कुछ भी नहीं आने वाला है भाई, कुछ मल्टीप्लाई करने से हमें कुछ यहाँ पे काटा पीटी तो हो नहीं रही है, इनमें मार पिटाई नहीं हो रही है। तो यहाँ से फाइव साइन एक्स माइनस का three cos x plus x की पावर फोर है। अब देखिएगा कि क्या आने वाला है यहाँ पे, तो यहाँ पे ये देखिएगा कि ये अपने पास माइनस है और ये जो है यहाँ पे ये मल्टीपल का साइन है जी, ठीक है। तो यहाँ से फाइव कोस एक्स प्लस का थ्री साइन एक्स और ये इसका क्या होगा, आंसर होगा। तो यहाँ पे देखिएगा कि क्या है, डी वाई अपॉन में डी एक्स ये है, ये, ठीक है, यहाँ तक। अब चलते हैं आगे ट्वेंटी थ्री में, जल्दी जल्दी करते हैं भाई क्वेश्चंस को। यहाँ पे देखिएगा प्रोडक्ट रूल वही सेम सिमिलर है। तो यहाँ से देखिएगा कि ये कौन सी फॉर्म है, यू डॉट वी फॉर्म है। अब आपको पता होना चाहिए भाई यू तो क्या है आपका, वी क्या है, यह आपको लिखना है घर से, ये वाली बातें आपको खुद को आनी चाहिए, बेसिक बातें हैं ये। अब यहाँ से क्या आएगा, डी वाई अपॉन में डी एक्स है, तो क्या करते हैं यू डॉट वी, ये यहाँ तक ठीक है। अब देखिएगा कि क्या करने वाले हम, यहाँ से पहले किसको सर्विस देते हैं, जो फर्स्ट आता है उसको सर्विस देते हैं। तो यहाँ पे देखिएगा कि कोस एक्स डी एक्स और यहाँ से देखिएगा कि एक्स स्क्वायर प्लस का यू ये है, प्लस एक्स स्क्वायर को क्या करो बाहर लो, और यहाँ से डी एक्स किसका डेरिवेटिव करना अपने को, कोस का। आगे बात समझ में, ठीक है। अब आप डायरेक्ट फॉर्मूले अप्लाई करो और कुछ भी नहीं है यहाँ पे, कोस एक्स। अब देखिएगा कि क्या आने वाला है आगे, देखिएगा कि इसको ले लो, टू को आगे ले लो भाई। यहाँ पर देखिए डेरिवेटिव को क्या करेंगे, अंदर लेके जाएंगे, अंदर की शेयर कराओ इसको, और यहाँ से वन, ठीक है। अब आगे देखिएगा कि क्या करने वाले हैं, एक्स स्क्वायर प्लस का वन है और यहाँ से क्या है डी एक्स और यहाँ से कोस एक्स, ठीक है। अब देखिएगा कि यहाँ से कोस एक्स, यहाँ पे क्या आएगा टू एक्स, क्योंकि दो को आगे ले आओ, दो में से एक कम कर दो तो टू एक्स आ गया, ठीक है। यहाँ पे कांस्टेंट आ गया जीरो प्लस का एक्स स्क्वायर प्लस का वन, यहाँ तक ठीक है। अब देखिएगा कि माइनस का साइन एक्स, यहाँ तक क्लियर है आपको। अब और क्या आने वाला है, कुछ आने वाला है क्या, टू एक्स कोस एक्स, और यहाँ पे क्या आने वाला माइनस का sine x x square plus का वन और ये एक्स स्क्वायर यहाँ पे। तो यहाँ तक कि आप आई होप आपको बातें क्लियर होंगी। चलिए ट्वेंटी फोर में चलते हैं, जल्दी जल्दी करते हैं, ठीक है। अब की बार ये भी प्रोडक्ट में है भाई, कुछ भी नहीं है यहाँ पे, सेम कॉन्सेप्ट बस रिवाइज हो रहा है आपका और कुछ भी नहीं हो रहा है, ठीक है। और यहाँ से डी वाई अपॉन में डी एक्स का फॉर्मूला आपको लिखना ही है, ठीक है। और यू और वी आप लिख लेंगे कि भाई यू क्या होता है यहाँ पे और वी क्या होता है, ठीक है। अब देखिएगा कि क्या करते हैं, डी वाई अपॉन में डी एक्स है, ठीक है। तो यहाँ से पहले तो क्या करो, जो आप क्या करते हैं जो पहले आता है उसको सर्विस करते हैं, तो वी को तो बाहर कर दो भाई, वी टू तो बाहर चल, कोस एक्स, और यहाँ से क्या आएगा डी एक्स, और यहाँ पे क्या आएगा यू, यू क्या है आपका ए एक्स स्क्वायर प्लस का साइन एक्स और प्लस आएगा भाई मल्टीपल में चल रहे हैं। और यहाँ से देखिएगा कि इसको बाहर फेंको एक्स स्क्वायर प्लस को साइन एक्स को, और अंदर देखिएगा कि डेरिवेटिव किसका करा दो आप, एक्स किसका कराना है अपने को, पी प्लस का क्यू और कोस एक्स का। यहाँ तक क्लियर है आपको। अब देखिएगा कि क्या करने वाले हम, पी प्लस का क्यू ये ऐसा का ऐसा, अब अंदर क्या करो, अंदर डेरिवेटिव को शेयर कराओ अंदर, ठीक है भाई, ये काम करना है आपको। और यहाँ से क्या करना है डी एक्स और यहाँ पे साइन, साइन एक्स का डेरिवेटिव, ठीक है। यहाँ पे अब आगे देखिएगा कि क्या आने वाला है, एक्स स्क्वायर प्लस का साइन एक्स, यहाँ तक हो गया क्लियर। अब देखिए अंदर क्या करेंगे, डी एक्स और पी का डेरिवेटिव प्लस का यहाँ पे क्यू कोस एक्स का डेरिवेटिव, यहाँ तक क्लियर है आपको आई होप. तो अब क्या करते हैं, बस डेरिवेटिव मारो और क्या ही करेंगे, कोस एक्स, यहाँ पे कोस एक्स और यहाँ पे क्या आएगा ए, और यहाँ से टू को आगे ले आओ, टू में से वन कम कर दो, टू एक्स आ गया, प्लस यहाँ पे क्या आएगा कोस का, साइन का कोस आ गया डेरिवेटिव, प्लस यहाँ पे देखिएगा कि एक्स स्क्वायर और प्लस का साइन एक्स, और अंदर देखिएगा कि कांस्टेंट आ गया प्लस का, यहाँ पे क्या आएगा क्यू और डी एक्स। अब ये यहाँ पे कोस है तो इसका डेरिवेटिव क्या आएगा माइनस का साइन एक्स, ठीक है ना। ये ये आपको ध्यान में रखने वाली बातें भाई, यहाँ पे सीधा डेरिवेटिव आपको पुट करना है क्योंकि डायरेक्ट मेथड से चल रहे हैं यहाँ पे। अब देखिएगा कि यहाँ से आपके लिए पी क्यू और कोस एक्स है, और यहाँ से देखिएगा कि यहाँ से टू ए एक्स और यहाँ पे क्या आएगा कोस एक्स, और प्लस में यहाँ पे क्या आने वाला आपके लिए, यहाँ पे है आपके लिए ए एक्स स्क्वायर प्लस का साइन एक्स, और अंदर देखिएगा कि क्यू साइन एक्स, यही आपका क्या है आंसर है। ठीक है, यहाँ तक का आपको डेरिवेटिव समझ में आया होगा। 24 नंबर क्वेश्चन है वो कंप्लीट है यहाँ तक। तो चलिए अब आगे चलते हैं।